हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GENUINE CLASSES में। सभी पर विद्यार्थियों को नमस्कार। rajasthan cet exam 2024 स्नातक स्तर 27 और 28 सितंबर दो दो पारियों में दोस्तों आपके पेपर यहां पर संपन्न हो चुके हैं। इस बार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने सीईटी को बहुत प्रमोट किया। जैसे किसी प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं वैसे कर्मचारी चयन बोर्ड के जो सचिव हैं, जो अध्यक्ष हैं, आलोक राग जी, आपके भागचंद जी, इन्होंने लगातार सोशल मीडिया पे बार बार रोजाना दो दो तीन तीन ट्वीट किए, ज्यादा से ज्यादा फॉर्म लगाओ, नहीं तो भैया आने वाली भर्तियों में नहीं बैठ पाओगे, ठीक है ना। ज्यादा से ज्यादा फॉर्म लगाओ क्योंकि हम सीईटी के अंतर्गत ही भर्तियां निकालेंगे, ठीक है ना। तो विद्यार्थियों ने बढ़ चढ़कर फॉर्म लगाए, 13 लाख से अधिक फॉर्म सीईटी स्नातक में चले गए और अभी तो 10+2 में भी और भी 10 लाख से ज्यादा फॉर्म यहां पर जाएंगे दोस्तों। वहीं अगर हम बात करें, जितने ज्यादा फॉर्म गए हैं उतनी ही ज्यादा इस बार अटेंडेंस देखने को मिली है। पिछली बार रुझान कम था, इस बार रुझान सीईटी एक तरह से जैसे रीट का मेला लगता है ना, रीट का, वैसे ही सीईटी का इस बार मेला देखने को मिला। और सीईटी में दोस्तों इस बार 89 अप, आ, यहाँ पर औसत 89% औसत यहाँ पर दोस्तों जो अटेंडेंस है लगभग सभी शिफ्ट के अंदर, 4 शिफ्ट के अंदर यहाँ पर देखने को मिली। तो जो पिछली बार 65, 67 थी, इस बार बहुत ज्यादा अटेंडेंस यहाँ पर देखने को मिली। तो काफी अच्छा दोस्तों माहौल इस बार बना रहा 27 तारीख को, 28 तारीख को। अब दोस्तों यहाँ पर सीईटी का पेपर हो चुका है, आप लोग पेपर दे के आ चुके हैं, आपको मालूम है आपका पेपर कैसा गया है कैसा नहीं गया है। बहुत सारी कोचिंग्स की आंसर की देख ली, लेकिन इस बार काफी सारे क्वेश्चंस में आपत्तिजनक भी हैं, डाउट भी है। एक पेपर में चार पांच क्वेश्चन, चार पांच क्वेश्चन तो होते ही हैं जिनमें डाउट रहते हैं। ज्यादातर क्वेश्चन वो आपके या तो साइंस के रहते हैं या आपके जीके के रहते हैं। कभी भी मैथ या रीजनिंग में डाउट बहुत कम होते हैं। एक दो क्वेश्चन जो मिसप्रिंट हो गया या वो डेटा ही गलत है तो बात अलग है, बाकी यहाँ पर गलतियां नहीं होती है। तो एक अंदाजा तो लग गया होगा कि भाई मेरे 150 में से 60 सवाल सही हो रहे हैं नहीं हो रहे, मेरे दोस्तों यहाँ पर 40% बन रही है नहीं बन रही, अंदाजा लग गया होगा। नहीं लगा तो भाई देख लो। वैसे हम यहाँ पर नहीं करवा पाए, सभी सब्जेक्ट के आंसर की यहाँ पर नहीं करवा पाए, बिकॉज हमारी फैकल्टी थोड़ा बिजी थी, थोड़ा मतलब कि, आ, टाइम नहीं दे पाई, उस वजह से दोस्तों हम प्रॉपर यहाँ पर आंसर की नहीं करवा पाए। लेकिन जितना भी मुझसे हो सकता है, जो क्वेश्चंस आपके 12वीं स्तर में आपके काम आ सकते हैं, उस हिसाब से मैंने यहाँ पर दोस्तों आपको साइंस के आंसर की यहाँ पर बताई और जीके की आंसर की बताई, तो आपने यहाँ पर देखी दोस्तों, वो सारी बातें क्लियर है। अब यहां पर इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों सीईटी स्नातक परीक्षा का लेखा जोखा क्या है, है ना। Normalisation में बिगाड़ेगा खेल यहां पर दोस्तों, सीईटी 12वीं वाले रहो सतर्क। तो भाई पहली बात तो कौन सी शिफ्ट आपकी टफ रही है, कौन सी शिफ्ट आसान रही है, पेपर कैसा आया है, क्या एनालिसिस है पेपर का।
दोस्तों पूरा जो सिलेबस था आपका सीईटी स्नातक का, उस पूरे सिलेबस को कवर किया गया। इस बार ऐसा नहीं है कि एक सब्जेक्ट बहुत ज्यादा पूछ ली तो एक सब्जेक्ट कम पूछ ली। इस बार जीके में चाहे वो इंडिया जीके हो चाहे वो राजस्थान जीके हो, हर सब्जेक्ट का वेटेज लगभग बराबर रहा है। अगर राजस्थान जीके में आर्ट एंड कल्चर के 10 सवाल आए हैं तो पॉलिटी के भी 10 सवाल, इकोनॉमी के 10 सवाल, ज्योग्राफी के भी 10 सवाल, मतलब लगभग एवरेज हर यहाँ पर सब्जेक्ट से यहाँ पर कवर किए गए हैं सब्जेक्ट को, ठीक है ना। दोस्तों इंडिया जीके अच्छा खासा रहा है, आपको मालूम है, चाहे पहली शिफ्ट हो, दूसरी शिफ्ट हो, तीसरी शिफ्ट हो, चौथी शिफ्ट हो, इंडिया जीके का वर्चस्व दोस्तों यहाँ पर देखने को मिला। ज्यादातर तीसरी और चौथी शिफ्ट में इंडिया जीके के सवाल ज्यादा आए हैं अकॉर्डिंग टू पहली और दूसरी यहाँ पर शिफ्ट। आसान शिफ्ट की भी हम बात करेंगे। यहाँ पर क्वेश्चंस का मैं थोड़ा देखता हूं कि भाई हर सब्जेक्ट में जितने भी टॉपिक्स हैं उनको कवर किया गया है। अगर हम इंडिया जीके की बात करें तो इंडिया की हिस्ट्री भी पूछी है, तो इन्होंने ज्योग्राफी भी पूछी है, इन्होंने दोस्तों यहाँ पर इकोनॉमी भी पूछी है, इन्होंने दोस्तों यहाँ पर जो है आपके जीएसटी, आपका जीएसटी हो गया, नीति आयोग हो गया, योजना आयोग हो गया, मतलब इकोनॉमी को कवर किया है, पंचवर्षीय योजना हो गया, कृषि हो गया, फसल हो गया, परियोजनाएं हो गई, बांध हो गई, इन सबको यहाँ पर कवर किया है। तो ज्योग्राफी को भी कवर किया है, है ना। इसके अलावा हिस्ट्री में भी सवाल पूछे, मॉडर्न हिस्ट्री से सवाल पूछे, महात्मा गांधी, राजा राममोहन राय दोस्तों आपके, है ना, इन सबसे सवाल बने दोस्तों, ठीक है ना। तो कुल मिला के हर सब्जेक्ट को बराबर कवर किया है। यानी ऐसा नहीं कि पिछली बार क्या हुआ था, पिछली बार देखो दो चीजें यहां पर हुई थी। एक तो आसान क्या हो जाता है, इस बार जो पेपर आपको दिए चारों शिफ्टों में जो आपके पेपर आए हैं उसमें दोस्तों मिक्स क्वेश्चन आपको दिए हैं। इस बार प्यारे साथियों मिक्स क्वेश्चन दिए हैं। पिछली बार क्या था कि जैसे कि सबसे पहले आपको राजस्थान जीके के दे दिए, उसके बाद में मतलब राजस्थान की हिस्ट्री दे दी, फिर आर्ट एंड कल्चर दे दिया, फिर इकोनॉमी दे दिया, फिर पॉलिटी दे दिया, फिर इंडिया जीके दे दिया। तो बच्चे को पेपर करने में आसानी रहती है कि यार पहले मैं इसको सॉल्व करूंगा फिर मैं इसको करूंगा। अब बच्चे को जो सब्जेक्ट अच्छे से आती है पहले उसको सॉल्व कर लेता है। अभी क्या है कि पेपर में भैया मिक्स क्वेश्चन है, एक यहाँ पर जीके का डाल दिया तो एक यहाँ पर दोस्तों साइंस का डाल दिया, एक यहाँ पर मैथ का डाल दिया। भाई वैसे तो कोई दिक्कत तो है नहीं है, लेकिन दिक्कत यह है कि यार बच्चों को थोड़ा टाइम तो लगता है कि यार मैथ का यहाँ सवाल है, थोड़ा पे, पेज पलटने पड़ते हैं, पेपर के पेज पलटने पड़ते हैं, देखना पड़ता है, सोचना पड़ता है, तो उसमें टाइम भी कंज्यूम होता है। तो अगर पेपर में दोस्तों एक सीक्वेंस में आता कि इतने सवाल मैथ के, इतने रीजनिंग के, एक पूरा प्रॉपर वे में आता तो बच्चों को आसानी रहती। तो उसमें भी थोड़ा बहुत टाइम तो लगता ही है, कंफ्यूज तो बच्चा हो ही जाता है, है ना। तो यहाँ पर फिर सीक्वेंस से नहीं होता, मिक्स में होते तो ऊपर से लेकर नीचे तक आपको करने पड़ते हैं, फिर ढूंढ ढूंढ के करो आप, तो टाइम भी कंज्यूम होता है। तो वो यहाँ पर देखने को मिला। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर इंडिया जीके का काफी अच्छा यहाँ पर वेटेज रहा, आपको मालूम ही है, हर सब्जेक्ट से यहाँ पर क्वेश्चंस को कवर किया गया, ठीक है ना। तो बारहवीं में हम क्या सबक लेंगे कि बारहवीं में भी जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग पेपर बनेगा और यहाँ पर हर सब्जेक्ट से बराबर यहाँ पर सवाल पूछे जाएंगे। तो आप आर्ट एंड कल्चर को अच्छा पढ़ रहे हैं तो आपको ज्योग्राफी को अच्छा पढ़ना पड़ेगा, पॉलिटी को पढ़ना पड़ेगा, इकोनॉमी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। हाँ, ये है कि वहां पर इंडिया जीके का सिलेबस कम है। बारहवीं स्तर में इंडिया जीके में ओनली क्या है, ज्योग्राफी है दोस्तों, ओनली यहाँ पर ज्योग्राफी है और इसके अलावा पॉलिटी है, है ना। इंडिया की पॉलिटी है और ज्योग्राफी है और कुछ नहीं है। इकोनॉमी का कोई यहाँ पर पार्ट इतना नहीं है, ठीक है ना दोस्तों। आपके यहाँ पर हिस्ट्री का भी इतना पार्ट नहीं है इंडिया का, सिर्फ सभ्यता वगैरह है जो आप राजस्थान में यहाँ पर पढ़ ही लेंगे। तो कुल मिला के बात यह दोस्तों कि यहाँ पर इसमें ज्योग्राफी और पॉलिटी ही पढ़नी है इंडिया की बारहवीं स्तर में, बाकी पूरा राजस्थान जीके पढ़ना है। हाँ, राजस्थान का पूरा का पूरा आपको आर्ट एंड कल्चर या आपको दोस्तों यहाँ पर हिस्ट्री पढ़नी है, है ना। इसके अलावा दोस्तों राजस्थान की आपको पॉलिटी पढ़नी है, राजस्थान को आपके यहाँ पर ज्योग्राफी पढ़नी है, राजस्थान की इकोनॉमी भी दोस्तों आपको पढ़नी है, ठीक है ना। राजस्थान के सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं प्यारे साथियों, कुल मिला के सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, ठीक है ना। तो इसमें टेन प्लस टू में राजस्थान जीके का जो वेटेज है वो ज्यादा रहेगा, इंडिया का थोड़ा कम रहेगा। हाँ, यहां पर Graduation Level में मैथ साइंस से लगभग वही सवाल पूछे गए जितने पिछली बार पूछे गए थे, पंद्रह सवाल, इस बार काफी पेपर में अट्ठारह उन्नीस भी पूछे लिए। तो रीजनिंग मैथ दोनों को मिलाकर, मैथ के वो अर्थमेटिक पूछे गए, रीजनिंग भी नॉर्मल, ज्यादा टिपिकल भी नहीं तो ज्यादा आसान भी नहीं, आराम से पूछी गई। इसके अलावा दोस्तों करंट अफेयर के सवाल भी जो आपके चर्चित स्थान है, व्यक्ति है, पदाधिकारियों से सवाल पूछे, ज्यादातर सवाल आपके दोस्तों पदाधिकारियों से बने। हाँ, स्पोर्ट्स से ज्यादा सवाल नहीं बने, एक दो सवाल बने होंगे स्पोर्ट्स से, आ, और आपके जो ओलंपिक यहाँ पर हुए हैं उनसे सवाल दोस्तों बने हैं। तो कुल मिला के यहाँ पर अगस्त तक की करंट अफेयर को कवर किया गया है। तो जनवरी से अगस्त तक की जो करंट अफेयर है, जितने चर्चित व्यक्ति स्थान हैं, जो आपके प्यारे साथियों यहाँ पर जो पदाधिकारी हैं, वो आपको राजस्थान के भी याद होने चाहिए, इंडिया के भी याद होने चाहिए। तो हर सब्जेक्ट को अच्छे से इन बीस दिन में, बाईस दिन में जो आपके बारहवीं स्तर में बचे हुए हैं वो यहाँ पर, तो हमें सबक लेना यहाँ पर चाहिए दोस्तों। अब यहाँ पर हम देखेंगे प्यारे साथियों कि भाई पेपर का level क्या रहा। पेपर यहाँ पर चार शिफ्टों में हुआ। पहली शिफ्ट का सबसे आसान लगा क्योंकि क्वेश्चन भी ठीक ठाक थे, राजस्थान का भी, राजस्थान जीके का वेटेज अच्छा था तो पेपर ठीक ठाक हुआ। और पहली शिफ्ट में दोस्तों यहाँ पर हम लोग यहाँ पर एडवांटेज भी रहता है बच्चों का। उसके बाद फिर दूसरी शिफ्ट का पेपर हुआ, फिर तीसरी का हुआ, फिर चौथी का हुआ, है ना। अब इस बार क्या देखने को मिला पैटर्न की, पहली शिफ्ट में जिस टॉपिक से सवाल पूछे गए, सेकंड शिफ्ट में भी उसी टॉपिक से। अगर नीति आयोग से सवाल बन रहा है तो इसमें भी नीति आयोग से, योजना आयोग से बन रहा है योजना आयोग से, चंबल से यहां पर सवाल बन रहा है पहली शिफ्ट में तो दूसरी में भी चंबल से बन रहा है, तीसरी में भी चंबल से बन रहा है कि चंबल पे कौन से बांध हैं, इसका नाम क्या है, कहां से निकलती है, कहां उद्गम, है ना। आईजीएनपी इंदिरा गांधी नहर परियोजना से सवाल बन रहे हैं तो सब पेपर में आपके इंदिरा गांधी नहर परियोजना सवाल बन रहे हैं। तो कुल मिला के जिन टॉपिक से सवाल बने हैं, हर दोस्तों हर यहां पर जो पेपर चारों शिफ्टों में हर टॉपिक को कवर करने की कोशिश की गई है ना। तो एक टॉपिक बार बार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, यहां पर तीन चार क्वेश्चन तो हूबहू रिपीट हुए हैं दोस्तों।
आपके जैसे पहली शिफ्ट के सेकंड में हो गए, सेकंड के थर्ड में हो गए, है ना। तो कुल मिला के क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं चार पांच, और इसके अलावा जो टॉपिक में पहली शिफ्ट में पूछे जाते हैं वो इनमें यहाँ पर रिपीट होंगे। अब बारहवीं में तो छह शिफ्ट है, क्योंकि बाईस को पेपर है, तेईस को है, चौबीस को है, दो शिफ्ट यहाँ पर, दो शिफ्ट यहाँ पर, दो छह शिफ्टों में यहाँ पर पेपर होगा। तो ये छह शिफ्ट यानी पहली शिफ्ट का, दूसरी शिफ्ट का, हर शिफ्ट का अच्छे से एनालिसिस करोगे तो आपको काफी क्वेश्चन यहाँ पर जो है रिपीट मिलेंगे। ये बात आपको ध्यान रखनी है। हाँ, सिर्फ तीसरी शिफ्ट में ऐसा देखने को मिला कि जिन टॉपिक से पहली और दूसरी शिफ्ट में सवाल आए वो तीसरी शिफ्ट में दोस्तों आपके रिपीट नहीं हुए। इसलिए बच्चे कह रहे हैं कि तीसरी शिफ्ट सबसे टिपिकल है, क्योंकि इसमें वो जो यहां पर सीक्वेंस है वो देखा नहीं गया, इसमें थोड़ा पैटर्न को बदल दिया, इसमें कुछ नए टॉपिक से सवाल यहां पर पूछ लिए। फिर वापस से वो चौथा यहां पर जो शिफ्ट था वो थोड़ा सा हल्का सा तीसरे से आसान है। सबसे टिपिकल बच्चा तीसरा और चौथा शिफ्ट बता रहे हैं। मेरे को मेरा पर्सनली चौथा शिफ्ट मुझे टफ लगा, बच्चों के अकॉर्डिंग यहां पर तीसरा टफ है, क्योंकि इसमें जिन टॉपिक में उन्होंने तैयारी करी थी पहला और दूसरा तो वो रिपीट नहीं हुए। तो कुल मिला के यहां पर सबसे टिपिकल जो शिफ्ट है उसको Normalisation में क्या मिलेगा, लाभ मिलेगा प्यारे साथियों। बिल्कुल देखो Normalisation में लाभ किसको मिलता है, यहां पर मैं आपको बता देता हूं प्यारे साथियों। Normalisation में किस शिफ्ट को लाभ मिलेगा, तो तीसरी, तीसरी और चौथी शिफ्ट को लाभ मिलेगा, क्योंकि इनका पेपर का जो लेवल है वो काफी अच्छा रहा है। बाकी एक और चीज होती है जो एक्यूरेसी, कि भैया आपने डेढ़ सौ में से कितने सवाल करें। अगर आपने डेढ़ सौ में से सौ सवाल करे हैं और सौ सवाल आपके सही हैं, मतलब सही बता रहा हूं, डेढ़ सौ में डेढ़ सौ ही करे होंगे, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन यहां पर सौ सवाल अगर आपने सही करें दोस्तों तो आपकी एक्यूरेसी अच्छी है, तो आपके Normalisation में कम मार्क्स यहां पर दोस्तों कम हो सकते हैं, बढ़ेंगे, कम होने के चांस यहां पर दोस्तों कम है, ठीक है ना, याद रखना। तो कुल मिला के तीसरी चौथी शिफ्ट वालों को लाभ मिलेगा, सबसे ज्यादा तीसरी शिफ्ट वालों को लाभ मिलेगा, कोई ज्यादा टिपिकल बताई गई है, अच्छा लेवल आया दोस्तों। बाकी एक्यूरेसी पर भी डिपेंड करता है पर्टिकुलर स्टूडेंट की, ये दो चीज मैटर करती है ना कि भाई आप कितने क्वेश्चन सही करके, अब काफी बच्चों के यहाँ पर चालीस परसेंट ही करके आ रहे हैं। अब दिक्कत क्या है दोस्तों, जिनके यहाँ पर दोस्तों साठ सवाल ही सही हो रहे हैं वो यहाँ पर खतरे में है। जिनके साठ सवाल सही हो रहे हैं, हो सकता है Normalisation में दोस्तों आपके क्या हो जाए, कम हो जाए, साठ सवाल से आपके उनसठ हो जाए, अट्ठावन हो जाए, और अगर ऐसा हो गया तो आप लोग बाहर हो। या जिनके दोस्तों जिनके उनसठ या अट्ठावन है उनको एडवांटेज है कि भाई Normalisation में आपके यहां पर साठ हो जाएंगे, इकसठ हो जाएंगे, और ऐसा देखने को मिलता है, ऐसा देखने को दोस्तों मिलता है। तो Normalisation आपका होगा, Normalisation भी होगा, आपके नंबर कम भी होंगे, ज्यादा भी होंगे, तो डिपेंड करेगा पेपर का लेवल क्या रहा, आपने कितने सवाल सही किए हैं उसके आधार पर भी देखा जाएगा। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी, है ना। कुल मिला के दोस्तों, कुल मिला के हमें जो यहाँ पर सतर्क रहना है बारहवीं के लिए, किसके लिए दोस्तों, बारहवीं के लिए जो हमें सतर्क रहना है कि यहाँ पर बार, बारहवीं स्तर की जो सीईटी है जो बाईस तारीख से आपने होने वाली है, तो इसमें एक तो पूरा सिलेबस से यहाँ पर कवर किया जाएगा, हर टॉपिक से यहाँ पर सवाल आएंगे, और सबसे ज्यादा आपको क्या पढ़ना है मैंने बता दिया, राजस्थान जीके पे ध्यान देना है, आपके मैथ पे ध्यान देना है, और इसके अलावा साइंस पे ध्यान देना है, क्योंकि साइंस मैथ का अच्छा खासा पूरा सिलेबस है, तो पूरा सिलेबस यहां पर कवर होगा।
दोस्तों जिस प्रकार से हमने सीईटी स्नातक में झंडे गाड़े हैं, जिस प्रकार से सीईटी स्नातक में दोस्तों इंडिया जीके को धुआं धुआं किया है, राजस्थान की जीके को धुआं धुआं किया है, लगभग सवाल अपनी क्लास से आए हैं। बाकी दोस्तों ज्यादातर ज्यादातर बच्चे जो है वो क्लियर कर जाएंगे, क्योंकि साठ सवाल सही करने थे। अगर आपने पांच सात हिंदी में, पांच सात इंग्लिश में, है ना, आपने दोस्तों मैथ रीजनिंग के भी करे होंगे, जीके भी करे होंगे, तो कुल मिला के साठ तो आपके बैठ ही जाएंगे, तो कोई दिक्कत है नहीं है। लगभग सबका यहाँ पर पेपर क्लियर है। अब कोई मेरे तो एक इतना एक सौ तीस आ रहे हैं, एक सौ पचास आ रहे हैं, कोई मतलब नहीं है। जिनके साठ सवाल सही होंगे, एक सौ बीस नंबर आएंगे, वो भी क्लियर ही है, कोई दिक्कत यहां पर नहीं है, है ना। अब दोस्तों जिनका पेपर खराब हुआ, सही हुआ, कोई मतलब नहीं है, सब कुछ भूल जाओ, पूरा फोकस बीस दिन है आपके पास में। सीईटी यहां पर दोस्तों बारहवीं में लगाओ, ठीक है ना। दोस्तों सीईटी बारहवीं का कंप्लीट कोर्स अपना GENUINE CLASSES एप्लीकेशन पर कोर्स और टेस्ट सीरीज तीन सौ निन्यानवे रुपए में है। राजस्थान का सबसे बेस्ट, सबसे अफोर्डेबल कोर्स, पूरी गारंटी दोस्तों सीईटी पास करवाने की। इस बैच को ज्वाइन करो आज ही दोस्तों, आज ही ज्वाइन करो। सारी चीजें इसमें मिलेंगी, अपडेटेड है, बढ़िया कोर्स है, शानदार कोर्स है। वहीं पांच हजार क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज एक सौ निन्यानवे। अगर आप सीईटी टेन प्लस टू की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं तो वो आपको दोस्तों यहां से मिल जाएगी, आप यहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये इन्फॉर्मेशन थी। अब यहां पर पूरा फोकस सीईटी टेन प्लस टू पे लगाओ। रेगुलर अपनी यूट्यूब पे क्लास हो रही है, एप्लीकेशन पे कंप्लीट कोर्स तीन सौ निन्यानवे मिलेगा। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद, शुक्रिया, thank you, thank you so much.